हलो फ्रेंड्स वेलकम टो पारूल्स मजिकल किचन ये देखिए आज हम बनाने वाले हैं ये पीजा कटोरी बहुत सारी वेजिस और चीज से भरी हुई लग रहेगे ना कितनी अच्छी तो चलिए आज हम बनाते हैं पीजा कटोरी और वो भी कडाई में कि चलिए बनाना स्टार्थ करते हैं सबसे पहले हम अपने कडाई लेंगे इस में मैने स्टैनल रख दिया है और इसको कवर कर दिया है मेडिय मिटी मिनट के लिए प्रिहीट होने के लिए अब मैंने ये लिए मफिन ट्रेश और यहांपर ब्रेट इसके मैने यह कॉऌनर्स काट दिये हैं और इसको इस तरह से कटोरी की शेप है अपने मफिन ट्रेश में हम लगा देगे मफिन ट्रेश को मैने पहले थोड़े से ओईल से ग्रीश कर लिया है ताकि जौ हमारी press है वो उसमें चिपके नहीं यह मैंने सब में इस तरह से कटोरी बना ली है अब हम लेंगे अपनी वेजिस सबजियां आपको जो पसंद हो आप ले सकते हैं यह मैंने यहाँ पर लिए फाइन चॉप की हुई एक मीडियम साइज की प्याज एक मीडियम साइज की ही मैंने लिए है कैपसिकम इसको भी फाइन चॉप कर लिया है और एक मैंने केरेट लिए है यह भी फाइन चॉप की हुई है मैंने यहां पर लिया है एक टेबल स्पून मियोनी मियोनी बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहें तो ना डालें लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा एक टेबल स्पून मैंने लिए है पिज़र सॉस एक टीश्पून रेट चिली फ्लेक्स लिए है यहां पर मैंने और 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 लिया है मैंने एक टीश्पून और सॉल्ट सॉल्ट थोड़ा कमी डालें क्योंकि पिज़र सॉस में भी सॉल्ट है और चीज जो हम डालेंगे उसमें सब को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे चलिए अब हम अपनी कटोरियां लेते हैं छोटी-छोटी इन में हम पहले साइट्स में अच्छे से थोड़ी-थोड़ी पिज़ा सॉस लगा लेंगे मेरी चैनल पर ब्रेड पीज़ा की भी रेसेपी है आप उसे जरू जाकर देखें मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देदूंगी अब हम अपनी कटोरियों को फिल कर लेते हैं अपनी वेजिस से बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनती है और सिर्फ 15 मिंस में ही बन जाती है आप बना के जरूर ट्राइ करके देखें सबको मैंने फिल कर लिया है अपनी कटोरियों को अब मैं इनके उपर डालूंगी चीज ये चीज मैंने ग्रेट किया हुआ है पिज़ा के लिए मैंने यहा अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे सबको टोरी के उपर और अब हम देखते हैं हमारी चुक कडाई है वो प्रेहेट हो गई है इसमें हम अपनी यह ट्रेय रख देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इनको 15 मिनिट्स के लिए बेक होने देंगे 15 मिनिट्स हो गए हैं देख लेते हैं हमारी पिज्जा कटोरी कैसी बनी है यह देखिए वाव कितना अच्छी तरह से चीज मेल्ट हुआ है और कितने अच्छे से बेक हुई है बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गई है मैं आपको नीचे से भी दिखाती हूँ कितने अच्छ ज्यादा टेस्टी बनती है जरूर बना के ट्राइक करें आप और अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग